हाय फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल यूज़फुल प्रोडक्ट्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज मैं आपको अपनी वीडियो में बताऊंगा betnovate n और betnovate c cream के बारे में, जो कि आजकल मार्केट में बहुत ही ज़्यादा डिमांड में चल रही है। दोस्तों, पहले मैंने betnovate n cream के बारे में बताया था, लेकिन कुछ कारणों से यूट्यूब द्वारा वो डिलीट कर दी गई। तो आज मैं दोनों क्रीमों को कंपैरिजन वीडियो बना रहा हूँ। तो दोस्तों, आप मेरी वीडियो पूरी देखना, जिससे आपको इन दोनों क्रीमों के बारे में पूरी और सही जानकारी प्राप्त हो सके। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले अपन बात करते हैं betnovate n cream की, जिसमें betamethasone, बेलरेट एवं नियोमाइसिन मिलाया गया है। इस cream में नियोमाइसिन मिलाने के कारण इसको betnovate n कहते हैं, जबकि betnovate c cream में betamethasone एवं cloqunone cream को मिलाया गया है, जिसके कारण इसको betnovate c cream कहते हैं। दोस्तों, ये दोनों ही प्रोडक्ट gsk के प्रोडक्ट हैं, जो gsk एक इंटरनेशनल और बहुत ही जानी मानी कंपनी है, ग्लास्को स्मिथ कैलेमाइन। अब दोस्तों, इन इनकी प्राइस की बात करते हैं तो betnovate n cream है वो है 20 ग्राम की और इसकी प्राइस है लगभग 20-22 रुपये। और दोस्तों, betnovate c cream है जो कि 30 ग्राम की है और इसकी प्राइस है लगभग 33 रुपये। तो दोनों ही cream मार्केट में सस्ती हैं और आपको आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाएंगी। दोस्तों, दोनों ही cream only for external use के लिए हैं और आपको इनके बारे में एक अच्छी बात बताता हूँ कि ये दोनों cream only fungel infection और एक्जिमा वगैरह के लिए एक fungel infection cream है, लेकिन लोग बाग इसको as a fairness cream use करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत बात है। दोस्तों, इस इन दोनों क्रीमों का उपयोग लोग बाग एज ए कील मुहासे या फिर एक्ने pimples मिटाने के लिए अपने चेहरे पर अप्लाई करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत बात है। ये बिल्कुल गलत तरीका है एज ए फेयरनेस cream किसी भी doctor की सलाह के बिना किसी भी cream को यूज़ करना। दोस्तों, ये केमिकली cream है और doctor की सलाह के बिना इन, इसका इनका उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। लेकिन लोग बाग ऐसा करते हैं, फिर उनको बाद में इनके side effect देखने को मिलते हैं। side effects मतलब उनके चेहरे पर redness की समस्या, redness की समस्या, जैसे आपका चेहरा लाल होने लगेगा और आप जब आप धूप में निकलोगे तो आपका चेहरा बिल्कुल लाल हो जाएगा और चेहरे पर बाल आना, ये भी एक तरह की इन समस्या उत्पन्न कर सकता है। अब दोस्तों इसकी cream का बात की जाए तो दोनों ही cream का कलर बिल्कुल सफ़ेद है और दोनों ही cream में से इतनी अच्छी खुशबू आती नहीं है, मतलब बदबू नहीं बोल सकते लेकिन खुशबू भी नहीं बोल सकते। तो दोस्तों इन cream इतनी अच्छी है नहीं। अब दोस्तों अगर आप इनका यूज़ करें तो ये बता दूं इनका यूज़ कब करना चाहिए। इनका यूज़, इन cream का यूज़ आपको रात में करना चाहिए, दिन में आप इनका यूज़ बिल्कुल भी नहीं कर सकते। अगर आप इनका यूज़ दिन में करोगे और धूप में निकलोगे तो आपका चेहरा लाल हो सकता है, redness की समस्या आ सकती है और भी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। तो इन क्रीमों का उपयोग धूप में तो बिल्कुल भी ना करें और दिन में ना करें। इन cream का उपयोग रात में करें अगर करें तो। पहली बात तो इनका यूज़ ना ही करें तो अच्छा है। आप इनका उपयोग डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं कर सकते। और दोस्तों एक बात और कि इन क्रीमों का उपयोग ज़्यादा दिनों तक बिल्कुल ना करें। अगर आप इन क्रीमों को यूज़ उपयोग करते भी हैं तो उपयोग करना बंद कर दें, और आप इनका उपयोग कर भी रहे हैं तो ज़्यादा ना करें। लगभग हफ्ते में दो बार यूज़ करें इनका, या फिर एक बार, वो भी रात में। और आप इनका यूज़ ज़्यादा महीनों तक भी ना करें। आप इनका उपयोग केवल एक महीने तक या फिर दो महीने तक कर सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। इनका उपयोग आप जितना ज़्यादा करोगे उतना ज़्यादा आपकी स्किन के लिए हानिकारक होगा। आपको इन, इनका side effect बाद में देखने को मिलेगा जब आप इनका यूज़ करना बंद कर दोगे। तो दोस्तों मेरा इन क्रीमों के बारे में ये विचार है। आपको ये विचार कैसा लगा, अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरी वीडियो लाइक करें। एंड आपको मेरा चैनल अगर पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि मैं इसी तरह की अच्छी जानकारियाँ cream के वगैरह में आपको बताता रहता हूँ और आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। मैं कुछ नहीं जानता, बस मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों, thanks for watching, bye bye, see you in next video.